हलो धन्यवाद दोस्तों हमरा यूटूब चैनल का अपका स्वागत है तो आपको मैं आपका यूटूब आपका वोर्प्रेस वेबसाइड में कलरों करणा मैं आपको बताना चाहता हूं कि तो इस से पहले आपको एक प्लगिन का प्लगिन का दर्मना जरुरि amino है कि तो क्या करना में साइट ओर侍टिन करने का बाद अपीएरेंट में जायें अबको यह प्लगिन इंस्टॉल करना जरूरी सघ्चीनウॉः है देखो बहुत लोग CSS edit करते हैं टाइम पर आपको wordpress का CSS edit करने बहुत टेंक्शन गभराता है कि कुछ घलत हो गया है कुछ प्राब्लम हो गया तो वेबसाइट करट हो जाता है इसका आपका डरने का कोई ज़रद नहीं है मैं आपको स्टेबस से बताता हूं कि कैसे CSS add करना अगर अपीरेंस में कस्टम CSS क्लिकर तो आइसा आपको पे जाता है यह पूरा आप देख सकता है कि यह मैं जो कुछ मेरा कस्टम CSS मेरा wordpress stream का CSS नहीं है यह मेरा कस्टम CSS की मेरा website ऐसे दिखना बोलके मैं मेरा own CSS करके रखा आपको तोड़ा से तोड़ा आईडी और से classes का knowledge होना ज़रूरी है तो यह पर आप देख सकते हैं यह पूरा हमारा वेबसाइट है राइट वेबसाइट में जाने के बाद अभी देखो आपको यह यह color चेंज करने का इंटरेस्ट है अभी यह color में क्लिक करिए कौन सा भी color for example यह color चेंज करना चाहिए अगर आप यहां पे content पे click कर दिया यहां आप देख सकते page content p right click कर यह बाद page content लिए आगे ना यहां पे आपको text color है यहां आप देख सकता है text color click on red red हो गया देखो पूरा content change हो गया पूरा content का color red हा गया तो इसमें आप गबराने का कुछ जरूरत नहीं है आपको individual ideas अगर आपको सिर्फ यह content का सिर्फ यह content का आप color change करना बोले तो उसको unique id देना ज़रूरी रहता है कि unique id देके उसका color change कर सकता है मगर यह तो class file से हैं सब class file को apply हो गया तो आपको अगले video में बदाएंगे कि सिर्फ यही content को कैसा color जोड़ना तो आप अगर color change हो गया क्लिक करिए क्लिक करने का बाद आप यहां पर देख सकता है आपको content यहां पर add हो जाता है यहां पर देखिए not this color I think और एक बार देखनेंगे just a second गलत हो गया कुछ भी घलत नहीं हुआ tension नख लो direct color है right एक क्लिक कर दिया उनसे page.page-content.p page.content.p यहां पर देखिए color change हो गया red color for example in future अभी save to CSS मार देजिए अगर आप हमार आपका website देख लिया है तो आप देख सकते हैं की content पूरा red में आ जाता है एक मिनेट तोड़ा internet का problem है पूरा red में आ गया content पूरा तो फर एक्जांपल आप ऐसा सोच साही कि या रहे CSS बतला गया अभी फिर से वापस कैसे लेकर आना पूरा अम बला तो default settings कैसे लेकर आना उसका गबराने का कुछ जरूरद नहीं है आप यहां पर जाके आप यहां पर देख सकता है यह color change हो इसको ऐसा करके backspace मार यह नहीं तो यह पूरान भी निकाल सकता है मगर यह मैं justify लगा दिया यह मेरा previous का correction है अब color निकालके save to CSS तो page load करिए जो को फिर से पूरा ब्लैक लार गया देख डिफॉल्ट का color है तो दोस्तों आपको समझ में आ गया कि CSS कैसा बदलना HTML में आपको समझ में आया बोलके हम सुच रहे जी तो आपका हमारे वीडियो पसंद हो तो प्लीज सब्स्राइब करिए और एक अच्छे वीडियो से आपका सामने आता हूँ धन्यवाद